C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरा प्रस्तुत है ये कारेक्रम बड़े काम की छोटी चीटी साथियो, चीटी देखी है न तुमने? मैंने भी देखी है, छोटी छोटी, कोई लाल, कोई काली पता है, बड़ी से बड़ी चीटी की लंबाई 5 सेंटी मीटर से भी ज्यादा होती है और छोटी से छोटी चीटी की लंबाई 1 मिली मीटर से भी कम अब सोचो इनका वजन कितना कम होता होगा एक हजार चीटीयां उठा लो और पता भी न चले लेकिन पता है, पूरी दुनिया में जितनी चीटीयां हैं उन सब को मिला कर उनका कुल वजन, हम लोगों के कुल वजन के बराबर है बाबा रे, इतना भार, विश्वास नहीं होता न पर ये सच है बात ये है कि धर्ती पर चीटीयां बहुत ज्यादा है बस चीटीयां इतनी छोटी होती हैं कि हमारा उन पर ध्यान नहीं जाता नहीं तो विज्ञानिकों का मानना है कि शायद धर्ती पर इतनी ही तरह की चीटीयां और होंगी अलग-अलग प्रजाती की चीटीयां लाकों चीटीयां आस्ट्रेलिया की एक प्रकार की चीटी का नाम बुल्डॉग चीटी है हाँ बुल्डॉग चीटी वो 5 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा बड़ी होती है एक प्रकार की चीटी का नाम है पांडा चीटी देखने में पांडा जैसी होती है ये चीटियां भी हमारी तरह सामाजिक प्राणे हैं हाँ, चीटियां सम्मीय में रहती हैं चीटियों की अलग-अलग कॉलोनी होती है यानि बढ़ा सा सम्मीय जिसमें लाखों चीटियां रहती है चीटियों की सबसे बड़ी कॉलोनी छे हजार किलोमीटर की है 6,000, हाँ, 6,000 किलो मीटर समझे, कितना बड़ा हुआ, अंदाजा लगाएं भारत में कश्मीर से कन्या कुमारी तक की दूरी 3,214 किलो मीटर है बस 3,000, और हिमाले की एवरेस्ट की उचाई पता है कितनी है समुद्र तल से बस 8,849 मीटर, अब सोचो, 6,000 किलो मीटर बड़ी कॉलोनी कितनी बड़ी हुई अच्छा दोस्तो, अगर हम एक कटोरी में पानी भरें, और उसमें कुछ चीटियां गिर जाएं, तो क्या होगा? वो मर सकती है न? हाँ, मर सकती है, लेकिन कुछ चीटियां ऐसी भी होती है, जो पानी के अंदर लगभग 24 घंटे तक जिन्दा रह सकती है यही नहीं, कुछ चीटियां तो तेर भी सकती है, कमाल की होती है न चीटियां? साथियों जैसे हम घर में, स्कूल में, आफिस में, सब जगा मिलजुल कर रहते हैं, मिलजुल कर काम करते हैं वैसे ही चीटियां भी तमू में काम करती हैं सब के अपने अपने काम निश्चित होते हैं एक तो रानी चीटी होती है और कोई मज़ूर चीटी, कोई सैनिक चीटी, कोई सफाई कर्मचारी चीटी हाँ सच ऐसे ही अलग-अलग चीटियों के अलग-अलग काम होते हैं रानी चीटी का काम है अंडे देना सफाई कर्मचारी चीटियां अंडों की देखभाल करती हैं तूटे अंडों के छिलके बिल से बाहर ले जाती हैं मज़़ूर चीटियां खाने का सामान लाती हैं और बिल में जमा करती हैं अगर कोई गड़्धा आ जाए तो दो चीटियां चिपक कर जुड़ जाती है और इस तरह बाकी चीटियां गड़्धा पार कर लेती है सैनिक चीटियां अपनी जान की परवान ना करते हुए बाकी चीटियों की मदद करती है जैसे कोई बड़ा गड़्धा परेशानी कर रहा है तो सैनिक खीटियां उसमें चली जाती है और अपने शरीर से वो गड़्धा भर देती है खीटी किसी को हाने नहीं पहुँचाती लेकिन हाँ चीटी केवल अपनी रक्षा के लिए काटती है कुछ चीटियों के डंग जहरेले होते हैं जिससे शरीर पर दाने से निकलाते हैं और कुछ चीटियों के डंग से तो पोई मर भी सकता है जैसे बुलडॉग चीटी के डंग से पर सोचो अगर पूरी धर्ती से ये चीटियां खत्म हो जाएं तो क्या होगा क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि अगर ऐसा हो जाए तो हमारा जीना ही कठिन हो जाएगा लेकिन हाँ ये सच है देखो चीटियां जमीन में बिल बनाती है जिससे जमीन की उपर की परत नीचे नीचे की परत उपर होती जाती है इससे जमीन उपजाव होती है मरी हुई कीटियों से भी जमीन उपजाव बनती है चीटियां जब खाने के कण और नन्ने नन्ने बीज इधर से उधर ले जाती है तो कई बार उनसे पेड़ पौधे भी निकलाते हैं ये प्रक्रती के लिए बहुत उपियोगी हैं यही नहीं, मरे हुए जानवर, पीड़े मकोडों को खा कर चीटियां हमारे वातावरन को साफ भी करती हैं अगर दुनिया की सभी चीटियां खत्म हो जाएं तो मिट्टी को लंबे समय तक उपजाओ रखना और धर्ती को साफ रखना कठिन हो जाएगा क्योंकि सूखी पत्तियां, मरे हुए छोटे बड़े जानवरों को खाने के लिए चीटियां जो नहीं होंगी हमारे पास इस प्रकार चुपचाप से मदद करती हैं हमारी चीटियां सच मुझ बड़े काम की है न छोटी सी चीटी बड़े काम की छोटी चीटी आलेख वाचन एवन निर्मान वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.D. झालेजिए प्रस्तुती C.I.E.T.